ओजौन आठ मार्च 2010 को लगा और उस समय राम सिंग नेता विधायक थे तो इनके समय में रोज बिल्डोजर आता था मेरे समय में दो साल में कोई बिल्डोजर नहीं आया है नमस्कार आप देख रहे हैं मुबाइल नियोट 24 मैं हुआ विसेक कुमाराज बदरपुर के अरपन पुलिया पर सीडियेस विपिन रावत को एक सरधान जली दी जा रही है पार्क के रूप में उनके नाम से इस पार्क को रखने की सौगात की जा रही है दिल्ली नगर निगम का चुनावन अज़िक है और ऐसे में नेता प्रतिपक्ष और यहां के विधायक रामबीर विधूरी जी कुछी समय में यहां पर पहुच कर विधिवत इसका उत्गाटन करेंगे और यहां देखिए महिलाओं की फौज भाजपाय की जो महिला कार करता है वो एक अत्रित है हम बाचित करेंगे इसमें हमारे साथ उसा सिम्जी है जो प्रदेश कारकार्णी सदस्य में है और इनका बूल वाला इस बार निगम चुनाव को लेकर भी जनता के बीच पहली पसंद महिला उमिद्वार के तौर पर इनको देखा जा रहा है झाल ना चाहते थे जए बहुत बहुत अबयात आपका अव्जशन की और जो आपने मुझे मोबाइल नीगशनल पर इसके लिए आपका बहुत बहुत और यह हमारे विदायक मैं यह भी जानना चाहूंगा निगम का चुनाओं नजदिक है और यह सीट आपका परिसिमन में महिला रिजर्व सीट हो गया है इसी स्थिते में उसा सिंग की नितिया क्या है और उसा सिंग किस तरह से तैयारियों में देटी हुई है पार्टी का भरोसा किस और जाने वाला ह है जंता तो पसंद कर रहे है और छेत्र की जनता अगर मुझे पसंद करती है और पार्टी सीर से नत्य तो मुझे टिकट देती है पार्टी का सिंबल देती है मैं चुनाओ लड़के पार्टी के टिकट ले आके और सीट निकालके पार्टी के जोली में डालूँगी यह मेरी समझाद यहां से कुछ दूरी खड़ा कॉलमी हो और बड़ी तादाद में वहाँ पर मैनोल्टीज लोग रहते हैं, मुस्लिम समुदाई के लोग रहते हैं, कैसे सब का साथ और सब का विकास सब का सम्मान होगा? मैं बता रहे हूं, मैं जो बता रहे हूं कि परसों जो हमने शराब के आपकारी निती के विरोध में, हमने जो बैठा जगा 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 लगाए थे, वहाँ पे हमें मुस्लिम महिलाएं और छात्रा इसकी लड़िकियां, हमें उनका ज्यादा समर्खन लेके, और सब लोग सु स्रुप से, इनका एक कहना है कि सभी समुदाय, सभी वर्गों को आगे लेकर, सब का साथ, सब के विकास की रननीती भाजपा द्वारा की जा रही है, और यही सिल्सिला जो है, एक बार पुनह, दिल्ली नगर निगम में, यहां के विधान सभा की पाचु सितों में, देख रहे हैं, और इसके भगल में, इधर पार्क है, जहां पर अब से कुछी देर में, बिधायक रामबिर सिंग बिधूरी पहुचने वाले हैं, और इस पार्क का बिधिबत इनोग्रेशन होने वाला है, जिसको की जनरल विपिन रावत के नाम पर रखा जाना है, इस पा पार्क का नाम रखा है, पार्क का और धाटन हुआ है, पार्क का नाम क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या संदेश है, जनरल विपिन रावत जी के नाम पर अत्पन बिहार से लेके बसंतपुर तक जो हाली में सड़क बनाई गई है, यह सड़क जनरल विपिन रावत जी के ना के नाम पर बनाय जा रहा है मैं उनके चर्णों में नमन करता हूं सर दिल्ली में नगर निगम का चुनो है आप नेता प्रतिपक्ष भी है और इस छेत्र के विधायक भी हैं क्या कुछ संदेश है इस बार क्या आमादमी पार्टी का जो सिर्फ फ्री प्री का वादा है उसके सामने भाजपा टिक रही है मैं इस पर कोई अपना कभी कोई रियक्शन देता नहीं हूँ मेरे से विकास की बात करो मैं दो साल से छेत्र की नुमायंत की कर रहा हूं इस छेत्र में मेरे विधायक बनने के बाद लगभग 700-800 गलियों को पक्का किया गया है मीठापूर चौक से 33 DTC की बसे चली है मीठापूर चौक को पक्का कर दिया गया है विधूरी साब एक सवाल मैं आप से और पूछूंगा आज कल आप सोसल मीडिया पर भी काफी एक्टिव रहते हैं देख रहे होंगे किस तरह से यहां पर आम आदमी पार्टी और राम सिंग नेता जिद्वारा एक मुहीम चलाई जा रही है कि रजिस्ट्री के नाम पर लोगों से फर्जी में पैसे लिए गए ओजौन का मसला नहीं सुलजा तो बिधूरी साब क्या कुछ कहेंगे यहां की चुनाबी मुद्दा बन रहे हैं लिगमका छोड़ो ना कितने चुनाबी मुद्दे बनते हैं यह 2020 में आप चुनाबी मुद्दा बना रहे थे उनकी जमानत जब ठो गई है जो लोग चुनाबीर सिंग बिदूरी जो है लगातार 2007 में मैंने नहर पार जीता 2012 में मैंने नहर पार जीता, 2017 में जीता, 2013 में जीता और 2020 में जीता और आप उछना चाहते हो तो अभी 2022 में फिर जीतने हम जा रहे हैं यह जो लोग बोलते हैं ना आठ मैं आपके इसमें बोल रहा हूं ओजौन आठ मार्च 2010 को लगा और अगस 2010 में लागू हुआ अगर आठ मार्च 2010 को नहीं लगा होगा तो रामभीर सिंग बिदूरी लीडर अपोजिशन के पस से इस्तिफा दे देगा और उस समय राम सिंग नेता विधायक थे उनके नेता सिरी रमेश वो पारलेमेंट के मेंबर थे दिल्ली में भी कॉंग्रेस की सरकार थी और केंदर में भी कॉंग्रेस की सरकार थी क्योंकि ये लोग जमीन बेच रहे थे फरिदाबाद दिला में कौन-कौन सी कलोनिय है पास में तो जब रामभीर सिंग बिदुडी ने 2008 तक इस छेत्र की सारी गलियों को सिमंटिड किया एरिया को एलक्रिफाइड किया गंगा जल लेकर आया तो उनका धंदा वहां बंद हो तो उन्होंने ये सारी साजी स्रची और उनके रहते हुए छेत्र में कोई आदमी मकान नहीं बना सकता था मैं 2013 में चुनाव जित काया लोगोंने बगर किसी डर बगर किसी भैके हजारों मकान बनाए और जब से अब मैं बना हूँ तो इनके समय में रोज बिल्डोजर आता लोग सकून से रह रहे हैं इसलिए आपने ये मेरे से सवाल उच लिया है तो मैं आपको जवाब दे रहा हूं मैं कभी किसी की जो जो लोग मेरे विरोध में बोलते हैं मैं उनकी कभी निंदानी करता हूं ना मैं उनकी कभी चर्चा करता हूं आपने कर दी है तो मैंने उसक को लुए सुख से कह रहे हैं कि हम विकास करते हैं किसी के झूठे इरादे और किसी पर आरोब नहीं लगाते स्थ विकास करना प्राक्षक क्विकार और उसी विकास की राभ पर पुणा बदरपुर की ज़ता जाने वाली है और यहाँ के पाछू कॉंसel जीतेंगे कामरा प्रसंद दिलिप कुमार के साथ मैं अविस्टेप कुमार